मैंने अपना ईमेल बॉक्स ओपन किया तो मुझे कई ईमेल कुछ इस प्रकार के मिले जिसमें कि व्यक्तियों ने लिखा है कि फर्जी मोबाइल लोन एप्लीकेशन ने ये तो बहुत बड़ा गड़बड़ कर दिया, फर्जी मोबाइल लोन एप्लीकेशन ने हमारा जो CIBIL score है वो 200 तक गिरा दिया, अब हम करें क्या। दोस्तों, अक्सर मैंने अपनी बहुत सी वीडियोस के माध्यम से बताया है कि देखिए बहुत सी ऐसी एप्लीकेशंस हैं प्ले स्टोर पर जो कि आरबीआई से ऑथराइज हैं और आरबीआई से ऑथराइज होने के बाद ही वो आपको लोन प्रदान करा रही हैं, और कुछ ऐसी एप्लीकेशन हैं जो आरबीआई से ऑथराइज नहीं है। आपको कई तथाकथित अधिवक्ता मिलेंगे, तथाकथित यूट्यूबर मिलेंगे जो कि एक्चुअल में अधिवक्ता नहीं है और एक्चुअल में सही यूट्यूबर नहीं है। वो क्या करते हैं, लोगों को मैनिपुलेट करना उनका काम है, लोगों को मिसगाइड करना उनका काम है। चलिए छोड़िए उनका तो खैर क्या है कैसे है वो उनकी हड़क है, हमारा काम है आपको सही जानकारी देना। अभी रिसेंटली जो मेरे पास में ईमेल आए हैं उनका यही कहना है कि हमारा जो CIBIL score है क्या फर्जी मोबाइल लोन एप्लीकेशन की वजह से उड़ा है, क्या हमारा CIBIL score पूरे तरीके जो डाउन हुआ है इसका रीज़न क्या है। तो देखिए, हो सकता है कि आपने ऐसी अननोन एप्लीकेशंस पर पूरे तरीके से आवेदन किए हों जो पूरे तरीके से आरबीआई से ऑथराइज हों और आपको लगता हो फर्जी हैं, फ्रॉड हैं, उन्होंने आपके CIBIL में पूरे तरीके से क्वेरी दिखा दी हो। अगर आपके CIBIL में पूरे तरीके से क्वेरी दिखाई हुई है तब भी आपका जो CIBIL score है वो डाउन होगा। अब इसको तो हम नहीं कह सकते कि कितना फ्लक्चुएट होगा, कितना डाउन होगा, कितना बढ़ेगा, ये जानकारी तो हमारे पास नहीं है। और एक काम और आप कर सकते हैं, देखिए अगर आपने एक्चुअल में रियल एप्लीकेशन से लोन लिया है तभी आपका CIBIL score down होगा, अदरवाइज आपका CIBIL score down नहीं होगा। और जो आपके अकाउंट में एप्लीकेशन शो हो रही है CIBIL में, तो गाइज वो एप्लीकेशन के रिगार्डिंग आप ईमेल सेंड कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कि आखिर मामला क्या है, क्या हमने आपसे कभी लोन लिया है, ये भी आप करके देख सकते हैं। और अगर आपने लोन लिया ही नहीं है तो गाइज आप प्रॉपर डिटेल्स उनको सेंड कर सकते हैं, CIBIL डॉट कॉम की वेबसाइट पर जाकर के प्रॉपर अपडेट दे सकते हैं। उनको एक कंप्लेंट दीजिएगा आप, उसमें पूरे तरीके से मेंशन कीजिए हमने लोन नहीं लिया फिर भी हमारा CIBIL score उड़ा दिया। दोस्तों, अक्सर आपको कहा जाता है कि आप फर्जी मोबाइल लोन एप्लीकेशन से या जो भी प्ले स्टोर पर मोबाइल लोन एप्लीकेशन है उससे बच के रहें, आपके लिए बेहतर, आपके परिवार के लिए बेहतर। लेकिन आपको ये बात समझ में नहीं आती है, आपको जब समझ में आ जाती है जब आप किसी ना किसी मुसीबत में पड़ जाते हैं। अक्सर आपको हम गाइड करते हैं कि जितना आप इनसे बच के रहेंगे उतना बेहतर है। आपको ऐसे कई वकील मिलेंगे जो कि अपने आप को वकील कहते हैं, एक्चुअली वो वकील नहीं है, उनके पास में कोई डिग्री नहीं है, लेकिन उनका काम है लोगों को मैनिपुलेट करना, मिसगाइड करना, पूरे तरीके से फर्जीवाड़े में फंसाना, वही उनका काम है। लेकिन हम तो यही कहेंगे आप लोगों से कि ऐसे लोगों से आप बच के रहें, अवेयर रहें। और एक बात आप ध्यान रखिएगा, कोई भी फर्जी मोबाइल लोन एप्लीकेशन आपके CIBIL पर इंपैक्ट नहीं कर सकती, कोई भी फर्जी मोबाइल लोन एप्लीकेशन आपके CIBIL को खराब नहीं कर सकती। वही मोबाइल लोन आपके CIBIL को खराब करेगी जो पूरे तरीके से जेन्युइन है, जिसके पास में लाइसेंस है, जिसके पास में पूरे तरीके से लोन देने की मतलब पूरा लाइसेंस उसको मिला हुआ है, वही आपके CIBIL को डाउन करेगी। अदरवाइज कोई भी बैंक, एनबीएफसी या कोई भी ऐसी मोबाइल लोन एप्लीकेशन आपके CIBIL पर कोई इंपैक्ट नहीं डाल सकती जिसका किसी प्रकार से कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है। और एक और बात क्लियर कर दूं मैं आपको, कोई भी बैंक एनबीएफसी अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो वो बैंक नहीं है, वो एनबीएफसी नहीं है, वो फ्रॉड है, फर्जी है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को आप लाइक करके जा सकते हैं, अच्छा नहीं लगा वीडियो को आप डिसलाइक करके जा सकते हैं। किसी प्रकार का कोई सुझाव है आप मुझे ईमेल के जरिए, Comment के जरिए, Twitter के जरिए दे सकते हैं। किसी एप्लीकेशन के रिगार्डिंग वीडियो चाहिए वो भी आप हमें बता सकते हैं। आप गाइस हमें सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारे सभी सोशल मीडिया अकाउंट के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जैसे इंस्टा, फेसबुक और Twitter. अगर आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो करते हैं तो छोटे-छोटे अपडेट आप वहां पर पा सकते हैं और हमसे आप कनेक्ट रह सकते हैं। हमारा एक टेलीग्राम पर भी चैनल है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो मिलेगा मिलेगा, साथ ही वीडियो के पिन Comment सेक्शन में भी मिल जाएगा। बाकी सभी सोशल मीडिया अकाउंट के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिले हैं और टेलीग्राम को आप जो हमारा चैनल है उसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में। अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Thank you so much.